Market Wizards section 7। क्या वह अधिक रिस्ट्रिक्टिव ट्रेडिंग स्टाइल वह अप्रोच है जिसे आपने अंततः अपनाया है? नहीं, क्योंकि बेसिकली मैंने खेल का बहुत आनंद लिया है। मैं जानता था कि मुझे केवल उन ऑप्टिमम ट्रेडों में ही रहना चाहिए, लेकिन ट्रेडिंग मेरे लिए एक हॉबी था। इसने मेरे जीवन में बहुत सी अन्य चीज़ों को रिप्लेस कर दिया। मैंने एक्शन के फन को अपने क्राइटेरिया से ऊपर रखा। हालाँकि जिस चीज़ ने मुझे बचाया, वह यह थी कि जब कोई ट्रेडिंग मेरे सभी क्राइटेरिया को पूरा करता था तो मैं अन्य ट्रेडर्स पर जो पोजीशन साइज़ कर रहा था, उससे पाँच से छह गुना अधिक रिकॉर्ड करता था। क्या आपका सारा Profit उन ट्रेडों से आ रहा था जो क्राइटेरिया को पूरा करते थे? हाँ। क्या अन्य ट्रेडिंग भी घाटे में चल रहे थे? अन्य ट्रेडिंग भी बराबरी पर रहे और मुझे खुश रखा। क्या आपने उन पर नज़र रखी ताकि आप जान सकें कि क्या हो रहा था? बस मानसिक रूप से अन्य ट्रेडों पर मेरा लक्ष्य सिर्फ़ बराबरी हासिल करना था। मुझे पता था कि मेरे क्राइटेरिया को पूरा करने वाले ट्रेडों पर मोटी कमाई होने वाली थी। ऐसे ट्रेडिंग हमेशा होंगे जो उन आवश्यकताओं को पूरा करते हैं, लेकिन उनकी संख्या कम हो सकती है, इसलिए आपको अधिक पेशेंस रखना होगा। ऐसे ट्रेडिंग कम क्यों है? क्या मार्केट अधिक सोफिस्टिकेटेड हो गया है? हाँ, मेरे शुरुआती दिनों की तुलना में आज बहुत अधिक प्रोफेशनल ट्रेडर हैं। उन वर्षों में एड सेकोटा और असोम होस्टेटर ने मुझे जो एज सिखाए थे, उन्हें जानकर ही मुझे बढ़त मिली थी। अब हर कोई उन प्रिंसिपल्स को जानता है। आपके पास जीनियस लोगों और कंप्यूटरों से भरे ट्रेडिंग रूम से है। उन दिनों आप बोर्ड देखते थे और जब वह एक प्रमुख चार्ट पॉइंट से ऊपर चला जाता था तो आप मक्का खरीद लेते थे। एक घंटे बाद अनाज लिफ्ट ऑपरेटर को उसके ब्रोकर का फ़ोन आएगा और वह खरीद सकता है। अगले दिन ब्रोकरेज हाउस मार्केट को कुछ और ऊपर धकेलते हुए ट्रेडिंग की रिकमेंडेशन करेगा। तीसरे दिन हमें उन लोगों से शॉर्ट कवरिंग मिलेगी जो गलत थे और फिर दुनिया भर के डेंटिस्ट से कुछ नई खरीदारी, जिन्हें अंततः यह शब्द मिला कि यह खरीदने का सही टाइम है। उस टाइम मैं खरीदारी करने वाले पहले लोगों में से एक था, क्योंकि मैं गेम खेलने वाले कुछ प्रोफेशनल ट्रेडर्स में से एक था। मैं कई दिनों बाद डेंटिस्ट को बेचना बंद कर दूँगा। आप शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के बारे में बात कर रहे हैं। क्या आप मेजर मूव्स के लिए ट्रेडिंग नहीं कर रहे थे? मैंने कुछ मेजर मूव्स में ट्रेडिंग किया, लेकिन कई बार मैं उस तरह के ट्रेडिंग में दो या तीन दिनों में ही अपना Profit कमा लेता था।
आप मार्केट में कब वापस आए? खैर, डेंटिस्ट अपनी पोजीशन बरकरार नहीं रखने वाले थे, क्योंकि वे गलत टाइम पर खरीदारी कर रहे थे। इसलिए जब मार्केट वापस गिरेगा तो मैं वापस आऊँगा। आजकल जब मार्केट एक प्रमुख चार्ट पॉइंट को तोड़ता है तो इसे ट्रेडर के पूरे यूनिवर्स द्वारा देखा जाता है। तो क्या लेग फॉलोअप ट्रेडर अब नहीं है? ठीक है, अनाज लिफ्ट ऑपरेटर पहले ही शर्त लगा चुके हैं। डेंटिस्ट की गिनती नहीं होती, क्योंकि उनकी ट्रेडिंग भागीदारी का लेवल बहुत कम है। क्या ऐसा इसलिए है क्योंकि अब उन्होंने अपना पैसा खुद ट्रेडिंग करने के बजाय फंड मैनेजरों के पास इन्वेस्ट कर दिया है? राइट। और अगर डेंटिस्ट अभी भी वहाँ है तो वे एक लोट में ट्रेडिंग कर रहे हैं, जो एक निरर्थक पोजीशन है। जब फंड मैनेजर एक फ्लिप पर एक हज़ार का ट्रेडिंग कर रहे हैं, अब तुम्हें इससे लगभग अपोजिट होना ही पड़ेगा। आपको पूछना होगा, क्या यह सच नहीं है कि मेरे सभी साथी प्रोफेशनल ट्रेडर्स पहले ही आ चुके हैं? तो खरीदने के लिए कौन बचा है? आपको पहले इसके बारे में चिंता करने की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि खरीदने के लिए हमेशा कोई न कोई बचा रहता था। वे लोग जो इन्फॉर्मेशन प्राप्त कर रहे थे या धीमी गति से प्रतिक्रिया कर रहे थे, अब हर कोई उतना ही निर्णायक, उतना ही तेज है। क्या अब मार्केट में गलत ब्रेकआउट का खतरा अधिक है? हाँ, और भी बहुत कुछ। क्या ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम सामान्यता के लिए अभिशप्त है? मुझे ऐसा विश्वास है। मेरा मानना है कि ट्रेंड फॉलोइंग का युग अब तक खत्म हो चुका है। जब तक मार्केट में कोई विशेष इम्बैलेंस न हो जो बाकी सभी चीज़ों पर हावी हो जाए। एक और इंसेप्शन होगा यदि हम एक प्रमुख इन्फ्लेशन या डी इन्फ्लेरी एनवायरनमेंट में प्रवेश करते हैं। दूसरे शब्दों में, जब तक कोई बहुत पावरफुल फोर्स न हो जो बाकी सभी चीज़ों पर हावी हो सकती है। हाँ, क्या पिछले पाँच से दस वर्षों के दौरान मार्केट बदल गए हैं? क्योंकि प्रोफेशनल मनी मैनेजर अब छोटे स्पेकुलेटर्स के विपरीत जो सभी मिस्टेक्स करते हैं, सट्टा ट्रेडिंग एक्टिविटी का बहुत बड़ा हिस्सा खाता है। मार्केट बदल गए हैं। इसका प्रमाण यह है कि रिचर्ड डेनिस, जिन्होंने कई वर्षों तक अच्छा प्रदर्शन किया है, 1988 में जिस फंड का मैनेजमेंट कर रहे थे, उस पर 50 परसेंट से अधिक का नुकसान हुआ। ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम अप्रोच अब काम नहीं करता है। समस्या यह है कि एक बार जब आपने एक ट्रेंड को डिफाइन कर लिया और एक पोजीशन ले ली और बाकी सभी ने भी एक पोजीशन ले ली, चूँकि खरीदने के लिए कोई नहीं बचा है, मार्केट दूसरी डायरेक्शन में घूम जाता है और आपको बाहर कर देता है। हमारे पास अब कई अच्छे रुझान नहीं होने का एक कारण यह है कि सेंट्रल बैंक ट्रेंड के अदर साइड को अपनाकर करेंसी की मूव्स को कंट्रोल से बाहर होने से रोक रहे हैं। क्या उन्होंने हमेशा ऐसा नहीं किया?
मुझे ऐसा नहीं लगता। यदि आप फॉरेन सेंट्रल बैंक द्वारा रखे गए ट्रेजरी डेट के चार्ट को देखें तो आप देखेंगे कि पिछले कुछ वर्षों के दौरान इनमें भारी ग्रोथ हुई है। ऐसा प्रतीत होता है कि विदेशी बैंक हमारे ट्रेड डेट्स के फाइनेंसिंग में प्राइवेट फॉरेन इन्वेस्टर से स्थान ले रहे हैं। आपके अनुसार ट्रेडिंग के संदर्भ में इसका क्या मतलब है और क्या इसके कारण आपकी ट्रेडिंग स्टाइल बदल गई है? एक टाइम में मैं करेंसीज में भारी ट्रेडिंग करता था। फॉर एग्जाम्पल, रीगन के पहली बार चुने जाने के बाद के वर्षों में डॉलर बहुत मजबूत था। मैं अपने अकाउंट और कंपनी अकाउंट के बीच 600 मिलियन डाइचे मार्क जितनी बड़ी पोजीशन लेता था। उस टाइम इसकी प्राइस लगभग 300 मिलियन डॉलर थी। वह बहुत अच्छी लाइन थी। मैं संभवतः बैंकों सहित दुनिया के बड़े करेंसी ट्रेडर्स में से एक था। यह बहुत थका देने वाला था, क्योंकि यह चौबीसों घंटे चलने वाला मार्केट था। जब मैं सोने जाता था तो मुझे मार्केट देखने के लिए लगभग हर दो घंटे में उठना पड़ता था। मैं हर प्रमुख सेंटर के खुलते ही उसमें शामिल हो जाऊँगा। ऑस्ट्रेलिया, हांगकांग, ज्यूरिख और लंदन। इसने मेरी शादी को खत्म कर दिया। आजकल मैं करेंसी से बचने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि यह पूरी तरह से राजनीतिक पोजीशन है। आपको यह निर्धारित करना होगा कि सेंट्रल बैंक क्या करने जा रहे हैं। जब आप सक्रिय रूप से करेंसीज का ट्रेडिंग कर रहे थे तो क्या आप रात भर जाग रहे थे? क्योंकि आप यूएस में मार्केट खुलने से पहले किसी बड़े कदम के गलत पक्ष में फंसने के बारे में चिंतित थे? हाँ। क्या आप हमेशा इसी तरह ट्रेडिंग करते थे या क्या आप इतनी बार पकड़े गए कि आप चौबीसों घंटे ट्रेडिंग करने लगे? ऐसा कई बार हुआ कि मैं बेचैन हो गया। क्या कोई बड़ा अंतर होगा जिसे आप विदेश में ट्रेडिंग करके टाल सकते थे? यह सही है। फॉर एग्जाम्पल, मुझे एक टाइम याद है, 1978 के अंत में डॉलर की हालत खराब हो रही थी। हर दिन नए लोवेस्ट लेवल पर गिर रहा था। यह उस टाइम की बात है जब मैं ब्रूस कोवनर के साथ एक सहयोगी के रूप में सहयोग और ट्रेडिंग कर रहा था। हम हर दिन घंटों बातें करते थे। एक दिन हमने देखा कि डॉलर सीक्रेटली तरीके से मजबूत हो गया। प्राइसेज में तीव्र उतार चढ़ाव था, जिसे किसी भी ज्ञात इंफॉर्मेशन से स्पष्ट नहीं किया जा सकता था। हम पागलों की तरह अपनी लंबी करेंसीज पोजीशन से बाहर निकल आए। उस सप्ताहांत राष्ट्रपति कार्टर ने एक डॉलर सपोर्ट कार्यक्रम की अनाउंसमेंट की। यदि हमने अगले अमेरिकी ट्रेडिंग सत्र तक इंतजार किया होता तो हम नष्ट हो गए होते। यह पोजीशन उन प्रिंसिपल्स में से एक को दर्शाती है जिन पर हम विश्वास करते थे, अर्थात सरकारों सहित बड़े खिलाड़ी हमेशा अपना हाथ छोड़ देंगे। यदि हमने अपने विरुद्ध कोई आश्चर्यजनक प्राइस मूव देखा जिसे हम समझ नहीं पाए तो हम अक्सर बाहर निकल जाते थे और बाद में कारण की तलाश करते थे। मुझे वह मार्केट अच्छी तरह याद है। उस अनाउंसमेंट के बाद करेंसी फ्यूचर्स मार्केट लगातार कई दिनों तक लिमिट रहे।
आप उस मार्केट के बिल्कुल टॉप के निकट पहुँच गए होंगे। हमने उस ट्रेडिंग से शानदार वापसी की। वैसे भी मेरा मानना यह है कि शिष्टाचार के रूप में यूरोपीय केंद्रीय बैंकों को हमारे द्वारा किए जाने वाले बड़े बदलावों के बारे में सूचित किया जाता है और वे अक्सर अमेरिकी नीति अनाउंसमेंट से पहले कार्य करते हैं। नतीजन प्राइसेस में उतार चढ़ाव सबसे पहले यूरोप में दिखता है, भले ही यह हमारे द्वारा शुरू की गई किसी चीज़ के कारण हो। यदि यह यूरोपियन लोगों द्वारा शुरू की गई कार्रवाई है तो प्राइस मूव निश्चित रूप से सबसे पहले वहीं होगा। मुझे लगता है कि ट्रेडिंग के लिए सबसे अच्छे घंटे अक्सर यूरोप में होते हैं। यदि मेरे पास ऐसा टाइम होता जब मैं अपना जीवन ट्रेडिंग के लिए समर्पित करने जा रहा होता, तो मैं यूरोप में रहना चाहता। तो अभी आपने इस बुक के सेक्शन को सुना। अगर आपको मेरा यह प्रयास पसंद आया हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कम से कम चार दोस्तों के साथ सोशल मीडिया पर शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो।